अभी तो चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। एक है हमारा working capital, एक है कैश बजट, एक है रिसीवेबल मैनेजमेंट और एक ईओक्यू। इस बार हम पढ़ने के लिए जो स्टडी मटेरियल, हम पहले तो चैप्टर ये वाला स्टार्ट कर रहे हैं और मैं प्योरली फॉलो करने वाला हूँ बुक को, दैट इज आरपी रस्तोगी। और नंबर दो टेन ईयर, टेन ईयर का पहले से ही रिकॉर्डेड है सारे के सारे क्वेश्चंस ए टू जेड, वो तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे टेन ईयर का। टेन ईयर न्यू, अभी उसमें कुछ अपडेट आएगा, अभी मैंने अभी क्वेश्चन सॉल्व नहीं किया है पास्ट ईयर के पेपर का सॉल्यूशन जो पिछले साल आया वो ऐड होके ही आएगा। मैं एक दो दिन में सॉल्व कर दूँगा, फिर वो आपके पास हफ्ते भर में डिलीवर्ड हो जाएगा आपके पास। बाकी मैं सजेस्ट करूँगा, हमारे पास काफी टाइम है तो काफी टाइम है तो बुक और टेन ईयर दोनों कर लीजिए, और बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर सब्जेक्ट है तो समझ में भी आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले ये, फिर हम करेंगे सीक्वेंस से चलेंगे इस वाले यूनिट में। तो हम बात करते हैं working capital. सर पंद्रह नंबर का सवाल आएगा इसमें से, नहीं सिर्फ इसमें से कई बार आ जाता है। इसमें दो टॉपिक है, एक है ऑपरेटिंग साइकिल, एक है ऑपरेटिंग साइकिल और एक है एस्टिमेटिंग working capital. सर इसमें से भी क्या पढ़ाओगे, पहले बुक में भी अलग-अलग चैप्टर है, ये अलग चैप्टर है बेसिकली। तो पहले हम ये वाला टॉपिक स्टार्ट करेंगे, फिर ये करेंगे। <coughs> ओके सर, यानी sir today we will be start estimating working capital, estimating working capital. Sir estimating working capital की अगर हम बात करें तो सर एस्टिमेटिंग का मतलब समझो, सर वर्किंग का मतलब समझो, सर पैस कैपिटल का मतलब समझो, तीनों का मतलब समझेंगे तो चैप्टर का थीम ही समझ में आ जाएगा भैया होने क्या वाला है इस चैप्टर के अंदर। तो अगर मैं बात करूँ एस्टिमेटिंग का मतलब होता है अंदाजा, वर्किंग का मतलब काम या कार्य कह लो, कैपिटल का मतलब पैसा। तो बेसिकली बात करें इस चैप्टर में क्या सिखाया जाएगा, और कार्य का मतलब या काम का मतलब है यहां पे हमें कितना पैसा जरूरत होगा हमारे स्टॉक के लिए या पेमेंट करने के लिए क्रेडिटर के लिए, ठीक है ना। ये दो पॉइंट्स मैंने लिख दिए, बाकी और भी हो सकते हैं। तो बेसिकली हमें अंदाजा लगाना होगा साल के स्टार्टिंग में या महीने के स्टार्टिंग में कि हमें कित जो हम काम करेंगे, क्योंकि हमें ये तो पता होगा डेफिनेटली कि हम क्या काम करने वाले हैं, दस हजार यूनिट बनाएंगे, बीस हजार यूनिट बनाएंगे, पता होगा। लेकिन day to day activity, working जो है डे टू डे एक्टिविटी करने के लिए हमें कितने पैसे की जरूरत पड़ेगा, इसे फाइंड करने को बोला जाएगा डे टू डे एक्टिविटी के लिए। और सर working capital का फॉर्मूला ना आपसे कोई बात छुपी हुई नहीं है सर, आपने बहुत पढ़ा हुआ है। working capital का फॉर्मूला होता है करंट एसेट्स माइनस में वही है, बस यहां हम इसको डिटेलिंग में पढ़ने वाले हैं कि एसेट्स के क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं और लाइबिलिटी के क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं। तो सर हमें बेसिकली working capital का मतलब होता है आपको कि करंट एसेट्स माइनस में क्या करते हैं हम, करंट लाइबिलिटी, नेट में पैसा कितना आपको जरूरत पड़ सकता है। और करंट एसेट्स होता है हमारा जो एसेट्स हमारा एक साल के अंदर कैश में कन्वर्ट हो जाए। करंट लाइबिलिटी होता है वो लाइबिलिटी जो कि हमारा within a one year payment करना पड़ सकता है, ठीक है ना। तो अब हमारा ये सारा करंट है, तो जितना पैसा, जैसे मान लो आपके पास पचास हजार आने वाला है और आपको तीस हजार देना है, और ये पचास हजार मान के चलो आपके पास उधार वाला है और ये तीस हजार भी आपका उधार है, तो अल्टीमेटली देखा जाए ये तो सेटलमेंट हो जाएगा, लेकिन बीस हजार रुपए की और आपको नगद में जरूरत पड़ सकती है। तो what is the working capital? Working capital is day to day activity. Day to day activity का मतलब रोज जो बिजनेस में काम होता है, छोटे मोटे खर्चे, उसके लिए हमें पैसे चाहिए। जिस ऑर्गेनाइजेशन में working capital नहीं है ना, वो ऑर्गेनाइजेशन कोलैप्स कर जाता है। मान लो मेरे पास दस एम्प्लॉई है, हर महीने सैलरी देना है। अगर मेरे पास working capital नहीं है, मुझे लगता है कि दो साल बाद बड़ा सारा पैसा आएगा और मैं एम्प्लॉय को दो तीन महीने सैलरी नहीं दूं, सारे एम्प्लॉय छोड़ के भाग जाएगा। अगर एम्प्लॉय छोड़ के भाग गया तो बिजनेस बचा ही नहीं फिर तो, क्योंकि बिजनेस चलता ही एम्प्लॉय की वजह से है, ठीक है ना। तो <clears throat> अल्टीमेटली जो ये फॉर्मूला है आपका, हमें इसी के ऊपर सारा का सारा फोकस करना है। एस्टिमेटिंग का मतलब ये हमेशा अंदाजा होगा, क्योंकि पैसे की कितनी जरूरत है, काम हो जाने के बाद ये थोड़ी बोलेंगे पैसे की कितनी जरूरत है, भैया इतना पैसा चाहिए फिर तो हमें, ठीक है ना, पहले से हम एक अंदाजा लगाएंगे। तो सर <clears throat> Current assets minus current liability. तो बेसिकली इसका सिंपल सा करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी का पहले हम फॉर्मेट देख लेते हैं। एस्टिमेटिंग working capital को शॉर्ट में लिखने जा रहा हूं। सबसे पहले लिख लेते हैं करंट एसेट, करंट एसेट, इसके बाद लिख लेंगे करंट लाइबिलिटी। चलिए सर, करंट एसेट्स में क्या-क्या हो सकता है ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले स्टॉक जिसे हम बोलेंगे मटेरियल, सबसे पहले स्टॉक जिसे हम बोलेंगे मटेरियल। मटेरियल का मतलब जो आपको स्टॉक की जरूरत है, दैट इज वो भी करंट एसेट्स का पार्ट है। अब हमें समझना होगा सर स्टॉक क्या है। स्टॉक के तीन कैटेगरी हैं बेसिकली। एक होता है रॉ मटेरियल, एक होता है हमारा वर्क इन प्रोग्रेस, एक होता है हमारा फिनिश गुड्स। समझते हैं कि तीनों में क्या-क्या है। जैसे मान लो एक एग्जांपल लेते हैं, चूंकि हम कॉस्टिंग पढ़ के आ चुके हैं तो मुझे थोड़ा समझाना मतलब जल्दी आपको समझ में आएगा, अगर कॉस्टिंग नहीं पढ़ा होता तो दिक्कत होता। अब इसके अंदर देखा जाए, आप मान लीजिए एक बेसिक सा एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे मेरे पास ये पेन है जिससे मैं राइट कर रहा हूं, या फिर मैं घर का एग्जांपल ले लेता हूं। कोई हम नॉर्मल सा वेजिटेबल सब्जी बनाते हैं और आज हम बनाते हैं आलू की सब्जी, ठीक है। अब मैंने क्या करा, पांच किलो मान लेते हैं पटेटो लिया, पांच किलो पटेटो लिया मैंने, और भी इसके साथ बहुत सारी चीजें लगेगा, जैसे मान लेते हैं स्पाइसेस मसाला लगने वाला है तो, या ऑयल लगने वाला है, ऑयल ले लेते हैं एग्जाम्पल। दो चीजें हमारे पास रॉ मटेरियल, ठीक है, नमक लगने वाला है, सॉल्ट लगने वाला है, नमक। अब ये ना मेरे पास अगर पड़ा हुआ है, समझना, अगर ये मेरे पास पड़ा हुआ है, पैकेट में पड़ा हुआ है, तो इसको हम बोलेंगे सर ये दैट इज रॉ मटेरियल। ये क्या है हमारा रॉ मटेरियल। अगर मेरे पास पड़ा हुआ है तो ये है रॉ मटेरियल। लेकिन अब मैंने इसको कट कर दिया, सपोज करो आलू को भी काट दिया मैंने और तेल को भी मैंने बनाने के लिए तैयारी कर ली। तो जैसे ही मैंने आलू कट किया ना और ऑयल को मैंने मान लेते हैं कि गैस पे अगर मैंने डाल दिया यहां पे सपोज करो, तो इसका मतलब सर ये रॉ मटेरियल नहीं हुआ, ये हो गया work in progress. Work in progress का मतलब है सर इसके अंदर वर्क इन प्रोग्रेस में बहुत सारा एफर्ट्स लगा है। एक तो रॉ मटेरियल तो लगा ही लगा है, लेबर यानी आपकी मेहनत, जो आप काम कर रहे हो वो मेहनत भी है, दैट इज लेबर, और साथ के साथ ओवरहेड भी लगा है। रॉ मटेरियल में आलू लग गया, लेबर में आपकी मेहनत, ओवरहेड में गैस लग रहा है मान लेते हैं। रॉ मटेरियल जो है ना आपको, अगर आपने एक किलो आलू का सब्जी बनाना है तो रॉ मटेरियल तो लग गया, अब क्या बाद में भी रॉ मटेरियल डालोगे क्या? बनने के बाद भी आलू थोड़ी डाल देंगे, जो डल गया सो डल गया, यूज हो गया। लेकिन आपकी मेहनत अभी यूज नहीं हुई हंड्रेड परसेंट, क्योंकि नाउ आपको कुछ काम अभी करना है, उसको ध्यान रखना है, क्योंकि आपने रॉ मटेरियल डाल दिया तो इसका मतलब बनके तैयार थोड़ी है, उसके ऊपर आपको निगरानी रखनी है, आपकी मेहनत लगेगी। और ओवरहेड भी हंड्रेड परसेंट यूज नहीं हुआ क्योंकि अभी टाइम लगना है बनने में उसके अंदर। तो नॉर्मली जो ये दोनों पॉइंट्स होते हैं ना, अगर मैं बात करूं वर्क इन प्रोग्रेस में तो हमारी तीन चीजें लग जाती है।
रॉ मटेरियल लग जाता है, लेबर लग जाता है, ओवरहेड लग जाता है। जनरली आपका रॉ मटेरियल पूरा हंड्रेड परसेंट लग रहा है, लेबर हंड्रेड परसेंट नहीं लग रहा है। लेबर जो लग रहा है ना आपका मात्र पचास परसेंट लग रहा है। एवरेज, हम एवरेज ले रहे हैं, ऐसा नहीं कि भाई पचास ही लगा होगा सर, थोड़ा सा बनना रह गया तो वो भी तो वर्क इन प्रोग्रेस है, दस परसेंट बच गया तो हम एवरेज मान लेंगे कितना है पचास। अगर सवाल कहता कि एट्टी परसेंट लगा है लेबर तो एट्टी मानिए, ट्वेंटी लगाए तो कितना मानेंगे, ट्वेंटी मानेंगे। और सेम ओवरहेड भी कितना परसेंट लगेगा, फिफ्टी परसेंट। यानी यहां से एक पॉइंट आपको समझना होगा, इन केस अगर आपका वर्क इन प्रोग्रेस में कुछ ना बोला जाए तो मटेरियल हंड्रेड परसेंट होगा, लेबर फिफ्टी परसेंट होगा और ओवरहेड भी फिफ्टी परसेंट होगा, ठीक है ना। मटेरियल बस हंड्रेड परसेंट होगा। फिनिश गुड्स का मतलब बस आपको खाना है, तैयार हो गया है, दैट इज फिनिश गुड्स। तो आप मुझे बताइए फिनिश गुड्स में क्या क्या लगा होगा? इसमें भी तीनों चीज लगा होगा, रॉ मटेरियल भी लगा होगा, लेबर भी लगा होगा और ओवरहेड भी लगा होगा, लेकिन ये तो हंड्रेड परसेंट। बताओ अब फिनिश गुड्स हो गया तो लेबर कितना लग चुका होगा और ओवरहेड कितना लग चुका होगा, हंड्रेड परसेंट। <clears throat> यानी किसी चीज को, स्टॉक को तीन कैटेगरी में रखा गया है, एक वर्क इन प्रोग्रेस के अंदर, एक फिनिश प्रोडक्ट के अंदर, एक रॉ मटेरियल। तो रॉ मटेरियल में तो भैया सिर्फ मटेरियल होने वाला है, तो यहां पे जो मैंने वर्क इन प्रोग्रेस लिखा है ना, दैट इज रॉ मटेरियल। तो सर मटेरियल सिर्फ यही होगा? नहीं जी नहीं, एक होगा हमारा वर्क इन प्रोग्रेस भी। सर वर्क इन प्रोग्रेस कैसे निकालेंगे? इसके अंदर कंपोनेंट्स होंगे ना, मटेरियल होगा, लेबर होगा और ओवरहेड होगा। इन सभी को जोड़ेंगे तब जाके आएगा हमारा वर्क इन प्रोग्रेस का अमाउंट। सर ये हमेशा, ये हमेशा एवरेज के बेसिस पे और ये हमेशा। सर ओवरहेड क्या होता है? Sir overhead is a expense, इसके अंदर रेंट भी होगा, सैलरी भी होगा, वेजेस भी होगा, सारे खर्चे को हम एक नाम दे देते हैं अकाउंट्स के अंदर ओवरहेड, जो कि कॉस्टिंग में जिन बच्चों ने पढ़ा है उनको पता होगा।
बस कैटेगराइज कर देते थे factory overhead, admin overhead, selling overhead. तो क्या आप याद करो ओवरहेड में डेप्रीशिएशन होता था या नहीं होता था? बिल्कुल होता था। डेप्रीशिएशन ऑन मशीनरी आप फैक्ट्री ओवरहेड में डालते थे। आप समझो अगर आपको डेप्रीशिएशन की बात करें तो अगर डेप्रीशिएशन इज ऑल्सो ओवरहेड, तो मुझे बताइए क्या डेप्रीशिएशन में भी हमें पैसे की जरूरत करनी पड़ेगी? क्योंकि डेप्रीशिएशन तो एसेट्स पे लगता है और ये कौन सा आइटम होता है? नॉन कैश आइटम। तो जब कभी भी आपको ओवरहेड देगा और बोलेगा इसमें डेप्रीशिएशन जुड़ा हुआ है तो उसको हटा के लेके चलना है, क्योंकि डेप्रीशिएशन के लिए हमें पैसे की जरूरत नहीं पड़ती। यानी सर यहां जो ओवरहेड मैंने लिखा है वो कौन सा होगा? लेस डेप्रीशिएशन करके लेना है, समझे? चलो ये हो गया। तीसरा स्टॉक कौन सा होता है sir? Finish goods. Sir finish goods में कैसे लोगे आप? अगेन सारी चीजें ले लोगे इसके अंदर। क्या क्या लोगे? मटेरियल प्लस लेबर प्लस, क्या ओवरहेड के अंदर डेप्रीशिएशन लोगे? सर नहीं, कहीं भी नहीं लेना आपको। अगर क्वेश्चन बोलता है डेप्रीशिएशन को भी कंसीडर करो तो करके दिखा देंगे। ये हमारे जो तीनों पॉइंट्स देख रहे हो ना, ये क्या है? हमारे स्टॉक के ही पार्ट हैं। अब इसके बाद हमारा हो सकता है हमने उधार बेचा हो तो दैट इज डेटर। जो माल बन के तैयार होगा वही बिकेगा ना। तो डेटर भी मैं बात करूं तो क्या क्या होगा? Material plus labour plus overhead, ठीक है। लेकिन प्रॉफिट मत लेना यहां पे, क्योंकि सेल करोगे इंक्लूडिंग प्रॉफिट, तो यहां पे जो रहेगा वो डिपेंड करेगा सिचुएशन पे, इसमें प्रॉफिट नहीं इंक्लूड करना, एक्सक्लूडिंग प्रॉफिट, ठीक है। और लास्ट में अगर आपके पास कैश का बैलेंस है या बैंक का बैलेंस है तो वो भी यहां कंसीडर कर लेंगे। लास्ट में अगर हमारे पास कैश का बैलेंस हो या बैंक का बैलेंस हो वो भी कंसीडर कर लिया जाएगा। अब जैसे ये कंसीडर करने के बाद हमारे पास निकल के आएगा टोटल, और टोटल किसका आएगा निकल के? करंट एसेट्स का। और करंट एसेट्स को टोटल हम पता क्या कहते हैं? एक और नाम से जाना जाता है ये ग्रॉस अगर हम बात करें तो करंट एसेट्स को हम ग्रॉस working capital भी कहते हैं। एग्जामिनर ने अगर पूछा कि भैया ग्रॉस working capital निकाल के दिखाओ, तो आप सिर्फ करंट एसेट्स टोटल कर देंगे, ठीक है ना। अब हम लाइबिलिटी की बात कर लेते हैं, ये नीचे ही नीचे जाता जा रहा है। अगर हम लाइबिलिटी की बात करें तो लाइबिलिटी में ज्यादा चीजें हैं नहीं। एक होगा जो आपने उधार मटेरियल लिया है, एक आपको लेबर को जो पेमेंट देना है, एक जो ओवरहेड को आपको पेमेंट देना है। तो इसका मतलब ये क्रेडिटर आ जाएगा यहां। ओवरहेड मतलब आउटस्टैंडिंग और मटेरियल और सॉरी लेबर और ये भी आउटस्टैंडिंग, बस इतना ही होगा, इसके अंदर ज्यादा नहीं होगा। ये भी हम प्लस कर लेंगे तो ये जो आएगा ये आ जाएगा टोटल लाइबिलिटी का। तो करंट लाइबिलिटी, करंट लाइबिलिटी टोटल, ये टोटल आ गया, ठीक है। अभी हम सवाल भी देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। अब मान लेते हैं ये पार्ट हमारा ए है और ये पार्ट हमारा बी है। अब निकलेगा नेट working capital. कैसे निकलेगा सर? ए माइनस, ठीक है, नेट working capital. तो हमें करना क्या है, सवाल में सारी चीजें गिवन होगा और उसी के हिसाब से आपको मे बी पॉसिबल है कि आपको एक महीने का working capital बनाना पड़ सकता है, एक हफ्ते का बनाना पड़ सकता है, दस हफ्ते का बनाना पड़ सकता है, पूरे साल का बनाना पड़ सकता है। डिपेंड ऑन सिचुएशन, क्वेश्चन क्या रिक्वायर्ड करता है। तो अगर हम बात करें इसकी, अगर हम बात करें इधर इसकी, तो वर्क इन प्रोग्रेस में तीन चीजें हैं भाई साहब। क्या क्या है? Raw material, labour and overhead. Sir ये कितने परसेंट लगेगा, ये कितने एवरेज, और ये भी एवरेज। सर इसके अंदर भी तीनों कंपोनेंट्स ऐड करोगे, मटेरियल, लेबर और ये सब रहेंगे आपके पूरे पूरे।
ये सब रहेंगे आपके पूरे पूरे, करेक्ट। कई बार ना सवाल में कह देता है कि आपको मार्जिन ऑफ सेफ्टी लेके चलना है, मार्जिन भी लेके चलना है, आपको कंटिजेंसी रिजर्व बना के चलना है, मार्जिन बना के चलना है, कुछ एक वर्ड यूज करता है। तो आपका मान लीजिए मार्जिन बोला गया टेन परसेंट आपको मार्जिन लेके चलना है। कितने परसेंट मार्जिन लेना है? तो जो आंसर आया ना उसका आप टेन परसेंट इसमें ऐड कर दोगे, ऐड कर दोगे। यानी किसका सर, जैसे मान लो ये माइनस करने के बाद सौ आया तो दस रुपए और ऐड कर दोगे, फिर आएगा आपका एक्चुअल working capital. ओल्ड रिकॉर्डिंग कब अपलोड होगी? कल से अपलोड होनी चालू हो जाएगी वो। यहां तक समझ में आया? यानी सर बड़ी सीधी सी बात है, working capital हम करंट एसेट्स फाइंड कर लेंगे, माइनस करंट लाइबिलिटी कर देंगे, working capital आ जाएगा। करंट एसेट्स को ग्रॉस working capital कहा जाता है और इन सबको माइनस करने के बाद नेट working capital भी कहा जाता है। इस चैप्टर में से थ्योरी भी पूछा जाएगा, पहले हम प्रैक्टिकल कवर करेंगे फिर थ्योरी के ऊपर आएंगे इसके अंदर हम, ठीक है ना। अब सर <clears throat> कई बार आपको डेटा, जैसे मान लेते हैं मैंने कहा मटेरियल एनुअल दे दिया और बाकी सारी इंफॉर्मेशन मैंने मंथली दिया, तो आपको सब कुछ मंथली में कन्वर्ट करके निकालना होगा जो ज्यादा फ्रिक्वेंटली दे रखा है। अगर ज्यादातर ईयरली है, एक आइटम मंथली है, तो आपको ईयरली में निकालना होगा। और क्वेश्चन जो बोल दे फिर तो वही करना है, जैसा मर्जी डेटा, ठीक है।